जन्पद मत्रा के चौमवा छेत्र में घर से गमी में बतारी करने जा रहे पती पत्नी के उपर रास्ते में हाई टेंशन विद्धित लाइन का तार तूट कर गिरने से दोनों बुरी तरह से जुलज गई आसपास खेतों में काम कर रहे किसानों ने दोनों पती पत्नी को आनन्फानर में राच के लिए केड़ी एस्पताल में भर्ती कराया जहां डॉक्टरों ने दोनों की गंबीर हलत को देखते हुए उन्हें दिल्ली के लिए रेफर कर दिया जानकारी के मताबिक चौमवा के गाउं तरॉली जनूबी निवासी गिरराज सिंग अपनी पत्नी गुल्डी बेदी के साथ मोपेड से सुभे करी दस बज़े गाउं पसौली गमी में बतारी कने जा रहे थे इसी दरान गास्ते में तरॉली और पसौली के मद्धर रास्ते में उपर से गुजर रही हाई टेंशन विद्दुत लाइं का तार अचानक तूट कर दोनों पती पत्नी पर गिर गया जहां डॉक्टरों ने उनकी गंबीर हालत को देखते हुए उन्हें दिल्ली के लिए रैफर कर दिया वाई ग्रामिलों ने बताए कि आहाथसा विद्द विभाग की लापरवाई के कान हुआ है प्रदान मूल्चन ससोदिया ने बताए कि एक दिन पहले इसी लाइन पर बिजली विभाग के करमचारी काम करके गए है समर्बता इनी की लापरवाई के कान हाई टेंशन का तार तूट कर गिरा है बताया गया कि गनीमत रही आग आसपास कटी पड़ी गैहूं की फसल में नहीं लगी यदि ऐसा होता तो सैकलो एकड़ गैहूं की फसल जलकर राख हो जाती तो यह कौन लोग थे किस चीज पर रहे थे विक्की पर रहे थे गुड़ी है और गिराज है इसका नहीं पती पती पत्नी यह जा रहे थे यह पसौली जा रहे थी बतारी के लिए कि इनके आने पर टूटा है इनके आने पर टूटा है इनके आने पर ही तूटा है उप और इसकी चपेट में लोगा गे यह आगे इंगो नो आग लगी कि आगे लगी है इनमें बर्राता भीता है अभी श्टिती कैसी है उन लोगों कि इस्टिती एक की तो बिल्कुल गंबी रहालत है और एक फोला सांस चल लहीं है हाँ केटी केटी मिले गई यहां से दिल्ली गई